बात करें यदि हम कन्या राशि की तो इस पूरे मार्च के महीने में कन्या राशि का जो फल रहेगा वह थोड़ा चुनौती भरा रहेगा। यद्यपि आपको मार्च महीने के अंतिम सप्ताह में आपको लाभ भी देखने को मिलने की अच्छी संभावना है। और यदि आप अभी परिवार की समस्या को ले रहे हैं तो उसका बहुत अधिक स्ट्रेस ना लें, क्योंकि वह अभी सुधरने वाली नहीं है, वह बनी रहेगी, इसलिए आप उसको लाइटली ही लें, बहुत अधिक तनाव में ना लें। साथ ही आप अपनी क्रोध पर भी नियंत्रण करें, अन्यथा इससे आपका विवाद बढ़ सकता है। आपको सलाह यह दी जाती है कि आप हरी चीज़ों का, जैसे कि मूंग हो गया, उसको आप दान करिए, इससे आपका बुध मजबूत होगा। साथ ही आप मुझे इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो फॉलो कीजिए और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।